वन विभाग गढ़चिरौली कुंघाड़ा राय के अंतर्गत आने वाला वन परिक्षेत्र कार्यालय जोगाना उप क्षेत्र में कमरा नंबर 40 के कूटेगा वन क्षेत्र में हाल ही में एक ताड़ के पेड़ पर 10 से 15 गिद्ध पक्षी, जिन्हें प्रकृति क्लीनर के रूप में जाना जाता है, को देखा गया है। गिद्ध संरक्षण केंद्र को गिद्ध के जीवित रहने पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
प्रकृति ने प्रत्येक तत्व को एक विशेष कार्य सौंपा है, चाहे वह कीड़े हो, पौधे हो, पक्षी हो या जानवर हो, प्रकृति की एक कड़ी के रूप में है। गिद्ध प्रकृति की एक महत्वपूर्ण कड़ी है, खाद्य श्रृंखला का एक महत्वपूर्ण घटक है। गिद्ध कभी शिकार नहीं करता, बल्कि मृत जानवरों के सड़े हुए मांस को खाता है। गिद्धों को प्रकृति क्लीनर कहा जाता है क्योंकि वे प्रकृति के संतुलन को बनाए रखते हुए पर्यावरण की रक्षा करते हैं, क्योंकि सड़क के द्रव्यमान नष्ट हो जाते हैं और बदबू दूर हो जाती है। राज्य के वन जिले के रूप में पहचाने जाने वाले गढ़चिरौली जिले में लगभग तीन दशक पहले गिद्धों का अस्तित्व गांवों में देखा गया था। हालांकि भोजन की कमी, जानवरों का वध, घोंसले बनाने के लिए ऊंचे पेड़ों की कटाई, बिजली की लाइनों की टक्कर, कमकम्पी, कम प्रजनन दर, वायरल बीमारियों ने गिद्धों के अस्तित्व को खतरे में डाल दिया है, पर्यावरण को प्रदूषित किया है और मानव स्वास्थ्य को खराब किया है। पिछले 10 से 15 वर्षों में चामोर्शी तालुका के वन क्षेत्र कुंघाड़ा राय वन क्षेत्र को गिद्धों के निवास के रूप में जाना जाता था। कुछ मर गए और कुछ बच गए। गिद्धों की सुरक्षा के लिए कुंगड़ा राय वन रेंज ने संज्ञान लिया है। कुंगड़ा राय में एक गिद्ध संरक्षण केंद्र की स्थापना की। नवेगांव, दर्शनी, मालेर मॉल, मरगबोडी आदि में गिद्ध उपहार घर बनाए और उनकी देखभाल के लिए गिद्ध मित्रों का चयन किया। पूरे देश में गिद्ध संरक्षण देखा गया है। तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और मध्य प्रदेश के 33 वन रेंजरों ने गिद्ध संरक्षण अध्ययन दौरे आयोजित किए हैं। फिर 2018 में मालेर मॉल में लगभग 200 गिद्ध पक्षी देखे गए। 16 अप्रैल 2022 को गिद्ध मित्र राहुल कापकर, सुभाष मेतपल्लीवार और नामदेव वासेकर ने कूठेगांव वन क्षेत्र के कमरा नंबर 40 में गिद्ध शिकार अभियान चलाया। देखा कि कुंघाड़ा वन अभयारण्य में गिद्ध मौजूद है। सहायक वन संरक्षक सोनल भादके ने कहा कि गिद्ध प्रकृति के संतुलन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, लेकिन दिन प्रतिदिन भोजन की कमी, रहने योग्य वनों की कटाई और प्रतिकूल परिस्थितियों ने गिद्धों के अस्तित्व को खतरे में डाल दिया है। गिद्धों के लिए किसी भी खतरे से बचने के लिए गिद्धों को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के चौथे सुन्नी में कानून संरक्षण दिया गया है। हालांकि गिद्ध संरक्षण वन विभाग की जिम्मेदारी है, नागरिकों की जिम्मेदारी बहुत महत्वपूर्ण है। चामोर्शी से BCN NEWS के लिए बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।